हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने graphic designing channel Simplified Tuts पर। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर आशीष और आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं कि हम CorelDRAW के अंदर QR Code को किस तरीके से बना सकते हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो, तो मैं आपको बता दूं कि ये चैनल स्पेशली ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए है और मैं यहाँ पे डेली आपके लिए एक नई वीडियो लेके आता हूँ ग्राफिक डिज़ाइन से रिलेटेड। प्रेजेंट टाइम में हम लोग CorelDRAW पे काम कर रहे हैं, बट आने वाले अभी कुछ ही दिनों में हम लोग इलस्ट्रेटर भी शुरू करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाली क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और आज हम लोग समझते हैं कि हम QR Code को किस तरीके से इंसर्ट करते हैं। देखिए, QR Code को इंसर्ट करने के लिए आपको एक macro की ज़रूरत पड़ेगी जो आप CorelDRAW के किसी भी वर्जन में इस्तेमाल कर सकते हो। उसका लिंक मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। तो उसके लिए आपको जाना होगा टूल्स मेनू में और टूल्स के अंदर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्क्रिप्ट्स के नाम से और स्क्रिप्ट्स के अंदर आपको मिल जाएगा रन स्क्रिप्ट। यहाँ से रन स्क्रिप्ट में जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको देखिए एक रन macro का एक बॉक्स ओपन होकर के आएगा, ठीक है। और इस बॉक्स में अगर आप यहाँ नीचे ध्यान दीजिए तो यहाँ पे आपको मिल जाता है मैक्रोस की ओपन करने की लिस्ट। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे पास कुछ मैक्रोज यहाँ पे इंस्टॉल हैं, ठीक है। तो मुझे जिस macro पे काम करना है वो macro यहाँ पे ये रहा, ठीक है। आप जैसे इस पे क्लिक करोगे तो इसके अंदर बहुत सारे और भी मैक्रोज हैं, तो जिन पे अभी हम धीरे-धीरे बात करेंगे, बट आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं QR Code के बारे में। तो आपको क्या करना है, इस macro को सिलेक्ट करने के बाद में आपको नीचे की तरफ यहाँ पे आना है और यहाँ पे देखिए आपको मिल जाता है QR Code इंसर्टर। आप जैसे इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे रन पे क्लिक करोगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको एक QR Code इंसर्ट करने के लिए एक डायलॉग बॉक्स मिल गया है। अब यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर ऑप्शन दिया है कैरेक्टर का। कैरेक्टर में आपको वो चीज़ लिखनी है जो चीज़ आप चाहते हो कि हम जब भी QR Code को स्कैन करें तो स्कैन होने के बाद में वो चीज़ वहाँ पे शो होनी चाहिए। तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, आपका टेक्स्ट हो सकता है या फिर आपका कोई लिंक हो सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक लिंक ले आता हूँ। उस लिंक को लाने के लिए हम जाते हैं अपने ब्राउज़र के ऊपर और जैसे अपने हम ब्राउज़र पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये मेरे यूट्यूब चैनल का लिंक दिया हुआ है। तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से कॉपी कर लूँगा इस लिंक को, और कॉपी करने के बाद में।
हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद आपको देखिए उसके नीचे आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है सर्वर के नाम से। तो सर्वर में आप चाहो तो यहाँ पे क्यूआर सर्वर का यूज़ भी कर सकते हो या फिर आप गूगल सर्वर का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे गूगल सर्वर का यूज़ करता हूँ। और यहाँ पे देखिए आपको नीचे पूछ रहा है आउटपुट, कि आउटपुट जो आपको चाहिए वो पीएनजी फॉर्म में चाहिए, जेपीजी फॉर्म में चाहिए, एसवीजी फॉर्मेट में, ईपीएस में। आपको जिस फॉर्मेट में अपना QR Code चाहिए उस फॉर्मेट में आप अपना QR Code ले सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए जेपीजी ले लेता हूँ, ठीक है। उसके पीछे आपको आता है साइज़। साइज़ में यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे एल साइज़ ले लेंगे, ठीक है। और ये यहाँ पे लिखा हुआ है पिक्सल्स। पिक्सल्स हमारे पास डिफ़ॉल्ट 300 पिक्सल्स है जो कि ऑलरेडी इनफ है। बट अगर आपको पिक्सल्स बढ़ानी है 500 पिक्सल या, या आपको 600 पिक्सल भी करनी है तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको सिंपली यहाँ पे 600 टाइप कर देना है, तो फिर आपका जो QR Code का जो पिक्सल है वो 600 पिक्सल में बन करके आ जाएगा। ऑल राइट, उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिया है बॉर्डर मार्जिन का। बॉर्डर मार्जिन आप जितना बढ़ाते जाओगे, ठीक है, तो आपका ये जो QR Code है उसके चारों तरफ एक बॉर्डर बन के आता है। मैं एग्जांपल के लिए पहले आप आपको देखिए एक प्रीव्यू दिखाता हूँ। ठीक है, जैसे ही आप प्रीव्यू करेंगे यहाँ पे देखिए आपको प्रीव्यू दिखाई दे रहा है कि जो भी आपने यहाँ पे लिखा हुआ है उसका ये प्रीव्यू कुछ इस तरीके से आएगा। बट इसको अगर हम जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे क्रिएट के ऊपर, तो देखिए आपको यहाँ पर ये क्रिएट होकर के भी मिल जाएगा। ठीक है, ये बॉर्डर मार्जिन आपका काम करेगा पीएनजी में। आप जैसे अगर पीएनजी ले लोगे और उसके बाद मैं थोड़ा सा इसको साइड कर देता हूँ, ठीक है, पीएनजी लेने के बाद आप जब इस पर क्रिएट करोगे तो ये देखिए आपके पास में एक यहाँ पे किनारे की तरफ एक मोटा सा बॉर्डर बन करके आ रहा है। आप चाहो तो इस बॉर्डर को पतला भी कर सकते हो, उसके लिए आपको वापस जाना होगा मार्जिन में और यहाँ से इसकी वैल्यू को घटानी होगी। यहाँ पे मिनिमम वैल्यू है वन, तो मैं क्या करूँगा यहाँ से वन ले लूँगा और वन लेने के बाद मैं इसको भी यहाँ से साइड कर देता हूँ, ठीक है। और वन लेने के बाद आप जैसे ही यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करोगे तो ये देखिए आपके पास एक QR Code ओपन होके आ जाएगा जिसका बॉर्डर जो है यहाँ पे वन है। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या था, थ्री था तो इसलिए मोटा आ रहा है इसका बॉर्डर, बट यहाँ पे हमने क्या किया, वन किया हुआ है इसलिए इसका बॉर्डर पतला आ रहा है। ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, इन तीनों को डिलीट कर देता हूँ यहाँ से ताकि हम कुछ और समझ सकें। उसके बाद देखिए हमको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कलर के नाम से। आप चाहो तो एक QR Code का कलर क्या होगा या फिर उसका बैकग्राउंड कलर क्या होगा, आप दोनों ही चेंज कर सकते हो। जैसे मैंने कहा कि मेरा QR Code का कलर रेड होना चाहिए तो मैं यहाँ से रेड कलर चूज़ कर लूँगा, और मेरा बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए तो फिर हम वाइट ही ले लेते हैं क्योंकि रेड पे हमारा वाइट विजिबल रहेगा। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से इसको वाइट कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो अभी क्या है, मेरे पास जो क्यू आर कलर कोड है वो रेड यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया है और बैकग्राउंड मैंने वाइट चूज़ कर लिया है। उसके बाद हम जैसे ही यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपका जो QR Code है वो आपका रेड कलर में आ जाएगा और जो उसका बैकग्राउंड है वो उसका वाइट कलर में आ जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से भी आप यहाँ पे QR Code को इंसर्ट कर सकते हो अगर आपके पास ये macro है तो। अगर बाई चांस आपके पास macro नहीं भी है या ये जो macro मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ किसी भी रीज़न से अगर वो आपके सिस्टम पे वर्क नहीं कर रहा है तो उसका एक दूसरा ऑप्शन भी है। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपने ब्राउज़र के ऊपर और ब्राउज़र पर जैसे ही जाएंगे तो देखिए यहाँ पे एक मैंने एक वेबसाइट ओपन कर रखा है W W W dot the Q R code generator dot com. ये वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से भी इसको एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, तो बेसिकली ये करता क्या है, यहाँ से भी आप ऑनलाइन QR Code जनरेट कर सकते हो अलग अलग तरीके से। जैसे फर्स्ट यहाँ पे दिया है यूआरएल, तो आप जो भी यूआरएल डालोगे, जैसे मैंने वहाँ से मैंने अपना ऑलरेडी एक यूआरएल मैंने कॉपी कर रखा है अपने यूट्यूब चैनल का, तो जैसे इसको हम यहाँ पेस्ट करेंगे, ठीक है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे आपको इसका प्रीव्यू बना करके दे देगा। या आपको अगर यूआरएल नहीं लगाना है, आप कुछ लिखना चाह रहे हो, ठीक है, जैसे मैं चाहता हूँ कि मुझे यहाँ कुछ लिखना है तो ये मैं लिख दूंगा this is a Q R code. तो देखिए मैं जैसे यहाँ पे कुछ टाइप करूँगा उसके हिसाब से मेरा QR Code ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट भी होता रहेगा। अच्छा, यहाँ पे देखिए QR Code के भी आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप चाहो तो डिज़ाइन वाइज भी उसको चूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं इसको ड्रैग करूँ तो आपको देखिए एक ये डिज़ाइन आ रहा है, एक आपके पास ये डिज़ाइन आ रहा है, एक आपके पास ये डिज़ाइन आ रहा है, एक ये डिज़ाइन आ रहा है। ठीक है, तो आपके पास यहाँ पे मल्टीपल डिज़ाइन के भी ऑप्शंस हैं, तो आप चाहो तो उनमें से भी कोई एक डिज़ाइन चूज़ कर सकते हो अगर आपको एक ये सिंपल ब्लैक कलर का डिज़ाइन नहीं चाहिए है तो। ठीक है, इसी तरीके से मेरे पास यहाँ पे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन भी है, आप चाहो तो यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट की इन्फॉर्मेशन भी भर करके उसका भी QR Code बना सकते हो। ठीक है, या फिर आपके पास अगर कोई पीडीएफ है तो आप उसका भी कोई आप QR Code बना सकते हो, या अगर कोई ऐप है तो उसका भी कोई लिंक दे करके आप QR Code बना सकते हो। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस रहते हैं कि आपको जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, अगर आपको यूआरएल चाहिए या आपको टेक्स्ट चाहिए तो आप अलग-अलग पर्पज़ के लिए अपना QR Code जनरेट कर सकते हो। जनरेट करने के बाद में आपको सिंपली करना क्या है, एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे अपना चैनल का ही एड्रेस ले लेता हूँ। आपको देखिए यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा है। आप जैसे ही यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो आपसे पहले पूछेगा फॉर्मेट कि आपको किस फॉर्मेट में चाहिए और फाइल नेम। मैं यहाँ पे फाइल नेम देता हूँ QR Code और मुझे चाहिए यहाँ पे पीएनजी फॉर्म में। उसके बाद में यहाँ पे पूछता है साइज़, तो आप यहाँ पे साइज़ भी बता सकते हो, ठीक है, आपको कि कौन सा साइज़ चाहिए। यहाँ पे 1000 पिक्सल तक की आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलता है, उसके अगर ऊपर आपको बढ़ना है तो आपको इनको चार्जेस पे करने पड़ते हैं। But I think 1000 pixel एक इनफ साइज़ है, आप उसको कहीं भी प्रिंट में ले सकते हो, आपका इजीली प्रिंट हो जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के।
हमने यहाँ पे 1000 पिक्सल चूज़ किया हुआ है और हम करेंगे डाउनलोड पे क्लिक। जैसे देखिए हम डाउनलोड पे क्लिक किया, ये देखिए आपका QR Code यहाँ से डाउनलोड हो गया है। अब इसको यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करने के बाद में हम जाते हैं अपने Corel Draw के ऊपर और यहाँ पे इसको हम पेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए काफ़ी बड़े साइज़ में हमारे पास QR Code आ गया है। अब इसको हम चाहें तो छोटा करके इसको हमें जहाँ भी लगाना है उसको हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हम अपना QR Code ला सकते हैं अपने Corel Draw के अंदर और उसको हम विजिटिंग कार्ड में या सर्टिफिकेट्स में या रिपोर्ट कार्ड में कहीं भी अगर मुझे ये QR Code लगाना होगा तो इसको हम ईज़िली लगा सकते हैं। तो I hope, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपके सब्सक्राइब करने से मेरा भी प्रोत्साहन बढ़ता है और मुझे भी नई नई वीडियोस बनाने के लिए एक उत्सुकता रहती है। तो फिर से मिलते हैं कल एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Till then, good bye.